नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर बात करेंगे यूनिवर्सिटी और बोर्ड परीक्षा 2020 को लेकर बहुत ही बड़ी अपडेट। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल के ऊपर पहली बार पधारे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटे के निशान को जरूर दबाएँ ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। जी हाँ दोस्तों, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर और यूनिवर्सिटी परीक्षाओं को लेकर बहुत ही बड़ी खबर आई है। तो दोस्तों देखते हैं वीडियो में क्या है पूरी खबर। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान विश्वविद्यालय परीक्षा की तैयारी शुरू, दो गज की दूरी पर होगी परीक्षा, चुनौतीपूर्ण है परीक्षा करवाना। विश्वविद्यालय में यूजी के कुल चार लाख और पीजी के एक लाख से ज़्यादा विद्यार्थी हैं, इन्हें परीक्षा के लिए ट्रेवल करना होगा। हालाँकि विश्वविद्यालय प्रशासन का कहना है कि विद्यार्थी निजी वाहन से परीक्षा देने जा सकते हैं, उनका सेंटर भी पाँच किमी तक के केंद्र पर रखने की कोशिश की जाती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जून के प्रथम सप्ताह में ये परीक्षा करवाने की तैयारी है वो की जा रही है। दूसरी बड़ी खबर है शेखावाटी यूनिवर्सिटी से, प्रदेश के विश्वविद्यालय अगले महीने सोशल डिस्टेंसिंग आधार पर करवाएँगे परीक्षाएँ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जिस जगह सेंटर उपलब्ध नहीं है वहाँ पर टेंट लगाकर भी परीक्षा करवाई जाएगी, लेकिन अगर कोरोना वायरस की स्थिति सामान्य होती है तो परीक्षा जून में शुरू होगी, लेकिन कोरोना वायरस का अगर प्रभाव ज़्यादा रहता है तो परीक्षा जुलाई में भी हो सकती है। अगली बड़ी खबर है, छत्तीसगढ़ दसवीं और बारहवीं की परीक्षा अब नहीं होगी, क्या राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड भी ऐसा करेगा? तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने कहा है कि जैसा सीबीएसई करेगी उसके आधार पर ही हम बच्चों की या तो परीक्षा लेंगे या फिर बच्चों को अगली कक्षा के अंदर बिना परीक्षा ही प्रमोट करेंगे, लेकिन यहाँ पर जो होगा वो सीबीएसई के आधार पर ही किया जाएगा। अगली बड़ी खबर है, शेखावाटी विश्वविद्यालय की परीक्षाओं के लिए बढ़ाएँगे सेंटर और सब सेंटर, सोशल डिस्टेंसिंग से परीक्षाएँ करवाने की डिटेल मांगी। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि पूरी खबर यह है कि परीक्षा जून लास्ट में या फिर जुलाई में करवाई जाएगी। शेखावाटी यूनिवर्सिटी ने कॉलेजों से सूचना मांगी है कि दो गज की दूरी पर प्रत्येक विद्यार्थी को बैठा के परीक्षा ली जाएगी और अगर कॉलेज इसमें समर्थ होते हैं तो परीक्षा होगी और कॉलेज इसमें असमर्थ हैं तो फिर यूजीसी के नियमानुसार आगे की कार्रवाई की जाएगी। जैसी भी खबर आएगी तो आपको वीडियो के माध्यम से सूचित किया जाएगा। जय हिंद, जय भारत।